नमस्ते बच्चों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, चौथी कक्षा की कविता जिसका नाम है बादल, हमने इसका अध्ययन किया, हमने इसे गाया। और बच्चों, मुझे विश्वास है कि आपने इस कविता को याद कर लिया होगा। तो यदि आपने याद नहीं किया है तो उसे आप याद कर लेंगे। और चलिए अब हम इस पाठ के कुछ सवालों को हल करते हैं। बच्चों, पहला सवाल है, जब बादल छाते हैं तो आप कैसा महसूस करते हैं? बच्चों, बादल छाने से कम से कम बच्चों को तो बहुत अच्छा लगता है और सच पूछिए तो थोड़ी सुकून भी मिलती है, थोड़ी ठंडक भी लगती है, अच्छा लगता है और ऐसा लगता है कि अब बारिश होने वाली है, है ना बच्चों? तो अभी जो सवाल है बच्चों, इनके जवाब आपको लिखने नहीं हैं, बस सिर्फ आपको बातचीत करनी है, है ना? तो इन सवालों पर आपका कुछ अलग विचार हो सकता है। आप इनके उत्तर अपने साथियों के साथ आप बातचीत करेंगे, आपका उत्तर कुछ अलग भी हो सकता है और होना भी चाहिए बच्चों। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दूसरा सवाल है, बादलों में आपने किन-किन आकृतियों को बनते देखा है? बच्चों, आकृति क्या होती है? मतलब कि फिगर्स। जैसे हम लोग कभी-कभी देखते हैं कि बादल जो है पेड़ की तरह दिखाई देता है, कभी बादल जो है जानवर, कोई जानवर जैसे कि भेड़ या तो हाथी घोड़े की तरह, या तो कभी-कभी वो आदमी की तरह, कभी-कभी कोई डरावनी आकृति जैसा भी लगने लगता है, है ना बच्चों? तो सवाल क्या है, बादलों में आपने किन-किन आकृतियों को बनते देखा है? जिन आकृतियों को आपने बनते देखा है या महसूस किया है, उसकी चर्चा आप अपने साथियों से करेंगे, है ना? यहाँ मैंने सुविधा के लिए सिर्फ लिखा हुआ है। एक लिखा है पेड़, दूसरा लिखा है तरह-तरह के जानवर, जिसमें कि भेड़, हाथी, घोड़े हो सकते हैं। कभी-कभी कोई डरावनी आकृति जैसी भी हो सकती है, है ना बच्चों? तो बादल कब कैसा रूप लेगा कुछ नहीं कह सकते हम। अगला सवाल है बच्चों, यदि बादल ना बरसे तो क्या होगा? बच्चों, बहुत बुरा होगा, तब सूखा पड़ जाएगा, अकाल पड़ जाएगा, खेती नहीं होगी, लोग भूखों मरने लगेंगे, प्यास के बिना भी, है ना बच्चों? तो बादल का बरसना बहुत जरूरी है, है ना? आगे है बच्चों, आपने कहाँ कहाँ पर पानी से भाप बनते देखा है?
बच्चों, जो भी पानी का स्रोत होता है ना, वहाँ से पानी भाप बन के कुछ ना कुछ उड़ता ही रहता है। लेकिन यदि हम अपने रसोई घर में देखें, जहाँ माँ खाना बनाती है, तो वहाँ आप देखेंगे कि जब पतीले में कोई चीज़ उबल रहा होता है, चावल उबल रहा होता है या आलू उबल रहा होता है, कुछ भी उबल रहा होता है, दूध उबल रहा होता है, तो वहाँ सीधे सीधे भाप को बनते हुए हम लोग देख सकते हैं। बहुत देर तक यदि पानी को चूल्हे पर हम यदि छोड़ दें तो सारा का सारा पानी समाप्त हो जाता है भाप बनकर। ठीक है बच्चों, अगला सवाल है, बादल, बादलों के छाने पर कौन कौन खुश होते हैं? ओहो बच्चों, मुझे तो लगता है सभी खुश होते हैं, लेकिन ज़्यादा खुश होते हैं मोर, बच्चे और हमारे वे किसान जिनको पानी चाहिए, खेतों में पानी चाहिए, है ना। बादलों के छाने पे तो सबको खुशी लगती है, लगती है ना बच्चों? अब अगला सवाल है, देखिए यहाँ पे सोचिए और लिखिए, सोचिए और लिखिए। पानी का बहना, ये तो बच्चों दिया हुआ है, पानी का बहना कल कल, यानी कि पानी कल कल बहती है, है ना। तो उसी तरह से हवा का चलना, यहाँ क्या होगा? यहाँ पे होगा सरसर। देखिए हवा चल रही है ना, तो हवा का चलना हम लोग कहेंगे कि हवा सरसर चल रही है। ठीक है, अब आगे देखिए बच्चों, झरना का गिरना, है ना, जलप्रपात झरना जो होता है, ऊपर से पानी जब नीचे की ओर, तो उसमें बहुत तेज आवाज होती है, झरझर, है ना बच्चों। तो झरना का गिरना यानी कि झरझर। आगे है बिजली का चमकना। तो बच्चों आसमान में जब बिजली चमकती है ना, तो बहुत जोर से चरचराहट की आवाज होती है, है ना, चरचर। ठीक है, और उसी तरह से बच्चों कभी-कभी बिजली जब कड़क जाती है तो बिजली के कड़कने से क्या होता है, कड़कड़ कड़कड़ आवाज होता है। होता है या नहीं होता है बच्चों? होता है ना। तो इस तरह से हमने देखा कि हम लोग बिजली का चमकना को कहेंगे चरचर और बिजली के कड़कना को कहेंगे कड़कड़। इसी तरह से बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखिए, समझिए और लिखिए। यहाँ देखना है, समझना है और लिखना है। देखिए पहला वाला आपको दिया हुआ है जल का कण, यानी कि जलकण, है ना। देखिए यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, जल का कण, पानी का कण, तो जलकण हो गया। पानी के कण को हम क्या कहेंगे? जलकण कहेंगे, है ना। उसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं और क्या है, रक्त का कण। रक्त माने बच्चों होता है खून, ब्लड, है ना। तो रक्त का कण को क्या बोलेंगे? रक्त कण, है ना।
ब्लड पार्टिकल बोलेंगे इसको अंग्रेजी में, है ना, रक्त कण। उसी तरह से देखिए धूल का कण, धूल का कण को कहेंगे धूल कण, है ना। आगे देखिए ओस का कण, ओस समझते हैं बच्चों? रात के समय में जो ठंडी रात में जो आसमान से ओस जो जो गिरते हैं, है ना, तो ओस क्या गिरते हैं, वो भाप संघनित होकर के जो है वो ओस की बूंदें बन जाती हैं और पौधों पे और पत्तियों पे जहाँ भी आप देख सकते हैं ओस के कण को। तो ओस का कण क्या हुआ बच्चों? ओस कण। उसी तरह से आगे देखिए पराग कण, पराग का कण को क्या बोलेंगे बच्चों? पराग कण। समझे होंगे बच्चों? अब हम आगे बढ़ते हैं और हमारे सामने एक नया सवाल है। देखिए नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके सामने वाले बॉक्स में दो शब्द दिए गए हैं, इनमें से समान अर्थ वाला शब्द चुनकर खाली जगह में लिखिए। बच्चों देखिए बादल लिखा हुआ है ना, बादल के बगल में दो शब्द लिखे हुए हैं, एक लिखा है मेघ और एक लिखा है दिवाकर। तो मेघ का मतलब तो बच्चों बादल ही होता है, लेकिन दिवाकर का मतलब सूरज। तो इसका उत्तर क्या होगा? बादल का समानार्थक शब्द क्या हुआ? मेघ हुआ, है ना। उसी तरह से सागर का देखिए, आसमान का लिखा हुआ है सागर और अंबर। तो सागर तो नहीं बोलते हैं बच्चों आसमान को, सागर तो समंदर हुआ, समुद्र हुआ, है ना, इसलिए इसका उत्तर होगा अंबर। आगे है नन्हे, नन्हे का मतलब छोटे, टुकड़े नहीं होगा, है ना। आगे देखिए मगन, मगन, मगन को हम लोग गगन नहीं बोल सकते हैं बच्चों, क्योंकि गगन का मतलब फिर आसमान होता है। तो मगन का हो जाएगा तन्मय। क्या होगा? तन्मय। आप समझ गए होंगे बच्चों। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इन सवालों के जवाब हम लोगों को लिखने हैं, है ना, कुछ हम लोगों को लिखना है। तो बच्चों आप अपनी समझ से भी लिख सकते हैं, लेकिन आपकी सुविधा के लिए मैंने थोड़ा आसान कर दिया है लिखने के लिए। यदि आप चांद होते तो क्या करते? बच्चों यदि आप चांद होते तो निश्चय ही चांद की तरह सबको शीतलता देते, है ना। तो मैंने लिखा है यदि मैं चांद होता तो सबको शीतलता देता। आगे है यदि आप सूरज होते तो क्या करते? ओ, सूरज का तो बहुत ज़्यादा काम होता है बच्चों, पूरे जगत यानी पूरे संसार में प्रकाश पहुंचाना और पेड़ पौधों और वृक्षों को हम लोग यानी कि सूरज जो है वो क्या करता है, वो रोशनी भी पहुंचाता है, है ना। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे पूरे जगत को प्रकाश पहुंचाता यानी रोशनी पहुंचाता, लेकिन यह भी करता कि अधिक गर्मी से लोगों, पेड़ पौधों, वृक्षों को बचाता। तो सूरज होते तो ऐसा करते ना बच्चों हम लोग।
आगे है, यदि आप बादल होते तो क्या करते? यदि मैं बादल होता तो ज़रूरत भर पानी हर किसी तक पहुंचाने की कोशिश करता। हर पौधे को पानी, हर प्यासे को पानी। कितनी अच्छी सोच है बच्चों, है ना, कि हर पौधे को पानी और हर प्यासे को पानी। तो यदि मैं बादल होता तो ऐसे ही करता, आप भी शायद यही करते। और कुछ दूसरी बातें आपके मन में होगी तो आप उसे भी लिखिएगा बच्चों। अगला सवाल है, यदि आप नदी होते तो क्या करते? यदि मैं नदी होता तो अपने शीतल जल से सबकी प्यास बुझाता और मेरे जल में रहने वाले जीव जंतु सुखी जीवन बिताते। समझे बच्चों? अब सबसे अंतिम सवाल देखिए, यदि आप मोर होते तो क्या करते? यदि मैं मोर होता तो बारिश में वातावरण को अपनी आवाज़ और नृत्य से और भी सुंदर बना देता। मोर यही करता है ना बच्चों? देखिएगा सावन भादों के महीने में जब बहुत तेज बारिश बरसती है, बारिश होती है, तो जंगल में मोर अपनी आवाज़ भी निकालते हैं और नाचने भी लगते हैं। तो जंगलों की सुंदरता मोर से है, है ना? तो यदि मैं मोर होता तो बारिश में यानी कि वर्षा के मौसम में वातावरण को अपनी आवाज़ और नृत्य, नृत्य यानी नाच से और भी सुंदर बना देता। तो बच्चों, इस पाठ में इतने ही सवाल हैं, मैंने उनके हल आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया। कुछ आप अपने से भी कीजिएगा बच्चों, अपनी शब्दावली प्रयोग में लाइएगा, अपने शिक्षक से भी पूछिएगा कि कैसे इन प्रश्नों को मैं हल करूं, है ना। और आप इन प्रश्नों को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखने की कोशिश भी कीजिएगा। ठीक है बच्चों, जोहार बच्चों, जय हिंद बच्चों।